गुड मॉर्निंग क्लास, वेलकम तू एक्लासेश, तुड़े आई विल स्टार चैप्टर फिप्थ, आवर नेबरूट, नेबरूट मेंज क्या होता है, हमारे पासपडोस के लोग, देंग, हमारा घर जो होता है, वो बहुत से लोगों के घरों से घीरा होता है, इस एरिया एराउंड आवर हाउस, इस आवर नेबरूट, जो एरिया जो घर अगल बगल होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, नेबरूट, याने की पाडोसी, नेबर अर वेरी इंपंटन्ट टू जो हमारे पडोसी होती हैं, वो हमारे लिए बहुती इंपॉर्टेंस होते हैं, महतुपूर्ण होते हैं, वे हमारे जब भी हमें कोई चीज की जरुद होती है, तो सबसे पहले हमारे पडोसी ही हमारी मदद करते हैं, जो एरिया हमारे घर के आसपास होता है, और जो लोग हमारे घर के आसपास रहते हैं और वो काम करते हैं, उनमें हम क्या कहते हैं, नेबर होड़। प्लेसे बहुत सी प्लेसे होती हैं, जो हमारे प्लाइफ को कमफरटेबल और सेफ बनाते हैं, लेट ट hell अप्लड़। Market, Market is a place where we get different things of our daily needs Market एक ऐसी जगह है जहां से हम daily needs के सामान को खरीबते है Hospital, Hospital is a place where we go when we are ill जब हम कभी बिमार होते हैं तो कहां जाते हैं Hospital School is a place where we go to study School ऐसी जगह है जहां पर हम पढ़ने के लिए जाते हैं Bus stop is a place where we go to take a bus हमें जब कभी बाहर जाना होता है तो हम बस पकड़ने के लिए कहां जाते हैं Bus stop Post office is a place where we go to buy stamp, postcard, envelope and also to post the letter Post office में हम जाते हैं तो वहां से हम क्या-क्या खरीते हैं stamp, postcard, envelope और वहां पे हम letter को भी post करते हैं Police station Police station is a place where the police work The police protect us from thieves Police station एक ऐसी जगा है जहां पर police वाले क्या करते हैं काम करते हैं और police हमें चोरों से भी बचाती हैं तो बच्चों यहां पर आपने देखा हमारे neighborhood में हमारे पास पर उस में कौन-कौन से चीज़े होती हैं मार्केट, हॉस्पिटल, स्कूल, बस स्टॉप, पोस्ट ऑफिस, पुलिस स्टेशन, एक्सेक्टर यह सब क्या होती हैं हमारे neighborhood होते हैं जो की हमारी help करते हैं कोई भी जरूत पढ़ने पर क्या होता है हम इनकी help लेते हैं तो आपने भी अपने आसपास में देखा हो गया ऐसे तो यह सब हमारे क्या है neighborhood आई हो यहां तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा थैंक्यू class